प्रिय मित्रों, बहुत से लोग ऐसा समझते हैं, मुख्य तौर पर विश्वासी ऐसा समझते हैं कि हमारी प्रार्थनाएं कई बार सुनी नहीं जाती। क्या आप जानते हैं कि हमारी प्रार्थनाएं क्यों रुक जाती हैं? क्या कारण है कि हमारी प्रार्थनाएं परमेश्वर तक नहीं पहुंच पाती हैं? दोस्तों, अनेक कारणों में से कुछ कारण है जिसका विषय हमने इस अध्ययन में उठाया है। दोस्तों, यदि आप सहायता प्राप्त करना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, तो आइए हमारे साथ इस अध्ययन में शामिल हो जाइए और दानियल के जीवन से इस बात को सीखिए कि कैसे हमारी प्रार्थना परमेश्वर तक पहुंच सकती है और क्यों रुक जाती है। प्रिय मित्रों, आप सभी को प्रभु यीशु में प्रेम भरा नमस्कार। मुझे इस सत्यवचन बाइबल अध्ययन में आपका पुनः स्वागत करते हुए बड़ी ही प्रसन्नता हो रही है। मैं इस बात के लिए भी आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप प्रतिदिन इस अध्ययन में जुड़ते हैं और वचन की शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं, क्योंकि आप परमेश्वर से और उसके वचनों से प्रेम करते हैं। दोस्तों, आपके फ़ोन और sms के लिए भी मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूं और उसे भेजते रहने के लिए निवेदन भी करता हूं। दोस्तों, आज का अध्ययन जो हमें दानियल के दसवें अध्याय के बारहवें पद से आरंभ होगा, एक विशेष बात प्रकट करता है जो प्रार्थना के संदर्भ में है। आज आप देखेंगे कि आपकी प्रार्थनाएं क्यों सुनी नहीं जाती। हम में से बहुतों का यह अनुभव है कि हम तो कुछ बातों के लिए लंबे समय से प्रार्थना कर रहे हैं, हमारी आवश्यकता भी उचित ही है, हम दिल लगाकर परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं, पर हमें उत्तर नहीं मिल रहा है। क्या आपका भी यही अनुभव रहा है मित्रों? तो आज का संदेश आपके लिए है। आज हम दानियल के जीवन के एक और गुण को देखेंगे जो हमारे जीवन में होना चाहिए। दानियल ने स्वयं को परमेश्वर के सामने दीन किया। आप जानते हैं कि हम कैसे परमेश्वर के सामने अपने आप को दीन बना सकते हैं? यह परमेश्वर पर कैसे प्रकट होगा कि आप उसके सामने दीन हैं? दूसरी बात कि दानियल ने परमेश्वर की बातों को जानने के लिए मन लगाया, अपना ध्यान लगाया। बहुत से विश्वासी लोगों को परमेश्वर पर मन लगाना ही नहीं आता। हमारा ध्यान वचन पढ़ते हुए, प्रार्थना करते हुए, चर्च में बैठे हुए और वचन सुनते हुए भी अन्य बातों में पड़ा रहता है। हम उस पर ध्यान कैसे केंद्रित कर सकते हैं? हम उस पर ध्यान केंद्रित नहीं करते हैं तो हमारा जीवन ऐसे ही चलता रहता है। यह हमारी प्रार्थना और वचन के मनन में आवश्यक है मित्रों। तो आइए हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हैं और अपने परमेश्वर के वचन पर मन लगाते हैं।
आइए हम पढ़ें दानियल दस उसके बारह से तेरह पद तक। फिर उसने मुझसे कहा, हे दानियल, मत डर, क्योंकि पहले ही दिन को जब तूने समझने बूझने के लिए मन लगाया और अपने परमेश्वर के सामने अपने को दीन किया, उसी दिन तेरे वचन सुने गए और मैं तेरे वचनों के कारण आ गया हूँ। फारस के राज्य का प्रधान इक्कीस दिन तक मेरा सामना किए रहा, परंतु मीकाएल जो मुख्य प्रधानों में से है वह मेरी सहायता के लिए आया, इसलिए मैं फारस के राजाओं के पास रहा। यहाँ पल भर के लिए पर्दा उठता है और स्वर्गिक युद्ध दिखाई देता है। इससे यह प्रकट होता है कि जो हमें दिखता है उससे कहीं अधिक इस जगत में हो रहा है। हम पर बहुत ही कम प्रकट किया गया है, परंतु हमें इससे अधिक जानने का प्रयास नहीं करना है। अदृश्य संसार में अच्छे और बुरे के मध्य युद्ध चल रहा है। ज्योति और अंधकार में युद्ध हो रहा है। यह परमेश्वर और शैतान का युद्ध है। इससे स्पष्ट हो जाता है कि स्वर्गिक शक्तियाँ हैं और शैतानी शक्तियाँ भी हैं। कहता है, पहले ही दिन को मैं तेरे वचनों के कारण आ गया हूँ। स्वर्गदूत कहता है कि दानियल की प्रार्थना तुरंत सुन ली गई थी और वह संदेशवाहक भेजा गया था, परंतु मार्ग में उसे रोक दिया गया था, इसलिए वह दानियल के पास नहीं पहुँच पाया था। यह एक आश्चर्यजनक बात है। पौलुस ने इफिसियों की पत्री में जो लिखा है उस पर यह बात प्रकाश डालती है। इफिसियों की पत्री छह अध्याय उसके ग्यारह और बारह पद में लिखा है, परमेश्वर के सारे हथियार बाँध लो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको, क्योंकि हमारा यह मल्ल युद्ध लहू और मांस से नहीं, परंतु प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में हैं। देखिए, यहाँ फिर शैतान की सेना के अलग-अलग वर्ग हैं। उनके सामर्थ्य के कारण ही आपकी और मेरी प्रार्थनाओं के उत्तर हमें नहीं मिलते हैं। प्रार्थना वास्तव में एक सदा की लड़ाई है। रोमियो के पत्री पंद्रह अध्याय उसके तीस पद में पौलुस स्पष्ट कहता है कि प्रार्थना करना उसके लिए आत्मिक युद्ध था। कहता है, हे भाइयों, हमारे प्रभु यीशु मसीह के और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरण दिलाकर मैं तुमसे विनती करता हूँ कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लौलीन रहो।
लवलीन रहो का मूल यूनानी अर्थ है संघर्ष करना। आपको और मुझको प्रार्थना में संघर्ष करना है। आज प्रार्थना एक औपचारिक अभ्यास बनकर रह गया है। मैंने जो प्रार्थनाएं सुनी हैं उनमें से अधिकांश प्रार्थनाएं या तो मीठे मीठे बोल होती हैं या आध्यात्मिक विचारों का प्रस्तुतिकरण होती हैं। और मेरे विचार में हम दोनों ही प्रकार की प्रार्थनाओं के बिना रह सकते हैं। सच्ची प्रार्थना एक संघर्ष है। बैरी की सीमा को पार करके आत्मिक शक्ति का प्रवाह है। प्रार्थना मीठे मीठे बोल द्वारा परमेश्वर का मनोरंजन करना या बड़ी बड़ी बातें या आध्यात्मिक विचार प्रकट करना नहीं है। जी हाँ मेरे मित्रों, हम आत्मिक युद्ध कर रहे हैं। स्वर्गदूत ने दानियल से कहा, पहले ही दिन को जब तूने समझने बूझने के लिए मन लगाया और अपने परमेश्वर के सामने अपने को दीन किया, उसी दिन तेरे वचन सुने गए और मैं तेरे वचनों के कारण आ गया हूँ। फारस के राज्य का प्रधान 21 दिन तक मेरा सामना किए रहा। यह प्रधान कौन है? सांसारिक मनुष्य तो ऐसा नहीं कर सकता है। वह निश्चय ही शैतान का दूत था, दुष्ट आत्मा। परमेश्वर के स्वर्गदूत व्यवस्थित हैं तो शैतान के स्वर्गदूत भी व्यवस्थित हैं। उनकी एक पूरी सेना है। उस सेना में भी अफसर हैं और स्पष्ट है कि इस स्वर्गदूत को शैतान के दूतों ने घेर लिया था और उनका प्रधान फारस राज्य का प्रधान था। अतः उसे स्वर्ग से सहायता मांगनी पड़ी थी और मिकाएल को उसकी सहायता के लिए आना पड़ा। मिकाएल एक प्रधान स्वर्गदूत है। उसका रास्ता क्यों रोका गया? दानियल को यूनान और फारस के राज्यों की जानकारी दी जाएगी इसलिए। जैसा हम अगले अध्याय में देखेंगे, शैतान नहीं चाहता था कि यह जानकारी किसी मनुष्य तक पहुंचे, परंतु परमेश्वर चाहता था कि दानियल को यह जानकारी दी जाए। कहता है, मिकाएल जो मुख्य प्रधानों में से है, वह मेरी सहायता के लिए आया, इसलिए मैं फारस के राजाओं के पास रहा। इससे एक बात स्पष्ट होती है कि वहां युद्ध चल रहा था, जिसमें फारस का राजा भी था।
और स्मरण करें कि दानिय्येल इस समय फारस में है। अब वहां स्वर्गीय सहायता की आवश्यकता थी और यह लगभग वह समय था जब दानिय्येल को शेरों की मांद में डाला जाना था। देखिए, दानिय्येल की जानकारी के बिना ही परमेश्वर उसके पक्ष में काम कर रहा था। मेरे मित्रों, हम विश्वासियों को यह समझना होगा कि हम आत्मिक युद्ध में हैं। यह बड़ी आश्चर्यजनक बात है कि शैतान कई बार हमारी प्रार्थनाओं का संबंध परमेश्वर से तोड़ देता है। सार्वजनिक प्रार्थनाओं और प्रार्थना सभाओं के नीरस होने का एक कारण यह भी है कि प्रार्थना करने वाले इस आत्मिक युद्ध से अनजान छोटी सी प्रार्थना कर देते हैं। हमें तो वास्तव में एक युद्ध करना है और उसे जीतना है। दूसरा कुरिन्थियों के पत्र दस अध्याय उसके तीन से पांच पद में पौलुस फिर कहता है, क्योंकि यद्यपि हम शरीर में चलते फिरते हैं तो भी शरीर के अनुसार नहीं लड़ते, क्योंकि हमारी लड़ाई के हथियार शारीरिक नहीं परंतु गढ़ों को ढा देने के लिए परमेश्वर के द्वारा सामर्थी हैं। इसलिए हम कल्पनाओं का और हर एक ऊंची बात का जो परमेश्वर की पहचान के विरुद्ध में उठती है खंडन करते हैं और हर एक भावना को कैद करके मसीह का आज्ञाकारी बना देते हैं। मेरे मित्रों, मसीही जीवन एक ऐसा उत्तरदायित्व है जिसकी हमने कभी कल्पना न की हो। आपको और मुझको यह समझना होगा कि हमें पवित्र आत्मा की सामर्थ की कैसी घोर आवश्यकता है और प्रभु यीशु की उपस्थिति की भी कैसी आवश्यकता है। हमें इस सत्य को भली भांति समझ लेना होगा कि हम आत्मिक युद्ध में हैं। हम दानिय्येल के पुस्तक दस अध्याय के चौदह पद में पढ़ते हैं। लिखा है, और अब मैं तुझे समझाने आया हूं कि अंत के दिनों में तेरे लोगों की क्या दशा होगी, क्योंकि जो दर्शन तूने देखा है वह कुछ दिनों के बाद पूरा होगा। यह पद दानिय्येल के पुस्तक के शेष भाग को समझने की कुंजी है। इस अंतिम दर्शन का चित्रण करने वाले तीन लक्षण हैं। पहला है, यह दर्शन तेरे लोगों, तेरे लोगों के संबंध में है। मेरे विचार में हम निश्चित रूप से कह सकते हैं कि इस भविष्यवाणी का विषय इसराइल ही है। यदि इसका कोई और अर्थ निकाला जाए तो अर्थ और रचना का उद्देश्य ही निरर्थक होगा। कहता है तेरे लोग, तेरे लोग का अर्थ स्पष्ट है कि वे इस्राएली हैं। दूसरी बात है, यह अंत के दिनों में पूरा होगा।
यह समय सत्तरवां सप्ताह होगा जो महाक्लेश का समय होगा। महाक्लेश के अंत का समय अंत के दिन होगा। तब तीसरा है कुछ दिनों के बाद। इससे संकेत मिलता है कि यह समय बहुत लंबा है। दर्शन की पूर्ति ही नहीं, दर्शन के घटने में भी। अब हम इस दर्शन के दो भागों को देखेंगे। एक ऐतिहासिक अर्थात भविष्यवाणी का वह भाग जो पूरा हो गया और दूसरा जो पूरा नहीं हुआ। आइए हम देखें दानियल को विश्वास दिलाना और बल प्रदान करना। दानियल की पुस्तक दस अध्याय उसके पंद्रह और सोलह पद में लिखा है, जब वह पुरुष मुझसे ऐसी बातें कह चुका तब मैंने भूमि की ओर मुंह किया और चुप रह गया। तब मनुष्य के संतान के समान किसी ने मेरे होंठ छुए और मैं मुंह खोलकर बोलने लगा। जो मेरे सामने खड़ा था उससे मैंने कहा, हे मेरे प्रभु, दर्शन की बातों के कारण मुझको पीड़ा सी उठी और मुझ में कुछ भी बल नहीं रहा। मित्रों, आप यहाँ देख सकते हैं कि दानियल पर इसका बहुत गहरा प्रभाव पड़ा था। हम आगे पढ़ते हैं दानियल दस अध्याय उसके सत्रह और अठारह पद में लिखा है, इसलिए प्रभु का दास अपने प्रभु के साथ कैसे बातें कर सके, क्योंकि मेरी देह में ना तो कुछ बल रहा और ना कुछ सांस ही रह गई। तब मनुष्य के समान किसी ने मुझे छूकर फिर मेरा हियाव बंधाया। आज जब मुझसे कोई कहता है कि उसने स्वर्गदूत को देखा और मैं देखता हूं कि वह किसी प्रकार प्रभावित नहीं हुआ, तो मैं जान लेता हूं कि वह सच्चा दर्शन नहीं था। स्वर्गदूत के दर्शन का तो वास्तव में दानियल पर गहरा प्रभाव पड़ा था। हम दानियल दस उसके उन्नीस और बीस पद में पढ़ते हैं, और उसने कहा, हे अति प्रिय पुरुष, मत डर, तुझे शांति मिले, तू दृढ़ हो और तेरा हियाव बंधा रहे। जब उसने यह कहा तब मैंने हियाव बांध कर कहा, हे मेरे प्रभु, अब कह, क्योंकि तूने मेरा हियाव बंधाया है। तब उसने कहा, क्या तू जानता है कि मैं किस कारण तेरे पास आया हूं? अब मैं फारस के प्रधान से लड़ने को लौटूंगा और जब मैं निकलूंगा तब यूनान का प्रधान आएगा। अब एक और शैतानी प्रधानता आएगी, यूनान का प्रधान। दानियल से बातें करने वाला स्वर्गदूत लौटकर फारस के प्रधान से युद्ध करेगा।
दानियल दस उसके इक्कीस में आगे लिखा है, जो कुछ सच्ची बातों से भरी हुई पुस्तक में लिखा हुआ है वह मैं तुझे बताता हूँ। उन प्रधानों के विरुद्ध तुम्हारे प्रधान मिकाएल को छोड़ मेरे संग स्थिर रहने वाला और कोई भी नहीं है। लिखा है, जो कुछ सच्ची बातों से भरी हुई पुस्तक में लिखा है। स्वर्गदूत दानियल का ध्यान परमेश्वर के वचन की ओर आकर्षित कराता है। लिखा है अर्थात व्यक्त किया गया है। दूसरे शब्दों में दानियल परमेश्वर के वचन के विपरीत न तो कुछ सुनेगा और न देखेगा। मेरे मित्रों, परमेश्वर का वचन ही एकमात्र हथियार है जो परमेश्वर की संतान के लिए आत्मिक युद्ध में उपयोगी साधन है। इसे आत्मा की तलवार कहते हैं। हम में से कुछ विश्वासी अपनी तलवारों को काम में लेना नहीं जानते हैं, न ही लेते हैं। इसी के साथ यहाँ पर अध्याय दस समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय ग्यारह से जारी रखेंगे, जिसका विषय है दर्शन जारी है, एंटियोकस एपिफनस की पहचान, पाप के पुरुष का विष और प्रगट इच्छा, स्वैच्छिक राजा की विजय क्षणिक है। अध्याय दस से बारह में एक ही दर्शन है, अतः अध्याय ग्यारह अध्याय दस का ही भाग है। यह एक अत्यधिक महत्वपूर्ण अध्याय है क्योंकि इसमें अध्याय नौ के सत्तर सप्ताह का कुछ अंश दिया गया है जो विशेष करके दानियल के लोग इसराइल से संबंधित है। इसमें कई धातुओं की मूर्ति, अध्याय दो के अंतिम तीन राष्ट्र और अध्याय सात के पशुओं के संबंध में भी वर्णन किया गया है। मेरे मित्रों, इस अध्याय के महत्व ही के कारण शैतान उस स्वर्गदूत को दानियल के पास आने से रोक रहा था जो उसकी प्रार्थना का उत्तर देने आ रहा था, क्योंकि यह भविष्यवाणी दानियल के लोगों के संबंध में दो राष्ट्रों फारस और यूनान के बारे में थी। इस अध्याय का एक और महत्वपूर्ण योगदान है कि यह पुराने नियम और नए नियम को भविष्यवाणी द्वारा जोड़ता है। हम कहते हैं कि पुराना नियम और नए नियम के मध्य का समय निःशब्द है, परंतु यह सच नहीं है। यह समय इसराइल के महान कष्टों का समय था। उन्होंने सीरिया और मिस्र के द्वारा बहुत कष्ट सहे थे। ये दोनों राष्ट्र लड़ते रहते थे और इसराइल घुन के समान इन दोनों के बीच में पिसता रहता था, क्योंकि उनकी सेनाएँ इसराइल देश को रौंद रही थी।
इस समय एंटियोकस एपिफनस का उदय हुआ था, जो भावी ख्रिस्त विरोधी का स्वरूप था। इस अध्याय में हम उसे पहचानेंगे। एंटियोकस एपिफनस मिस्र के राजा हामान, हिटलर या रूस से भी अधिक यहूदी विरोधी था। वह यहूदी इतिहास का नीरो कहलाता था और वही घृणित वस्तु भी था। इस अध्याय का स्पष्ट विभाजन किया गया है जो इतिहास और भविष्यवाणी को अलग-अलग करता है। स्मरण रखें कि आरंभ में तो यह केवल भविष्यवाणी ही था, परंतु अब तक इसका कुछ भाग पूरा हो गया है, इसलिए वह भाग इतिहास बन गया है। यह भविष्यवाणी जटिल है और एक सामान्य मानवीय समझ से अधिक गहराई में जाती है। अधिकांश मनुष्य भविष्यवाणी का उत्तेजनाजनक और सनसनीपूर्ण भाग ही देखना चाहते हैं, परंतु वे परमेश्वर की वचन की गहराई में जाकर उसके कहने का उद्देश्य समझना नहीं चाहते हैं। यदि आप भविष्यवाणी की गहराई में रुचि रखते हैं तो यह अध्याय आपके लिए अति आनंद का अध्ययन होगा।
प्रिय मित्रों, आज हमने अपने प्रार्थना के जीवन और अलौकिक संसार के बारे में बहुत कुछ जाना कि कैसे हमारी प्रार्थनाएँ रोक ली जाती हैं। मित्रों, हम सोचते हैं कि हमने प्रार्थना किया और उसका उत्तर आना चाहिए। इस संसार के ऊपर मध्य आकाश में शैतान और उसके दूतों का स्थान है। परमेश्वर ने उन्हें जब स्वर्ग से गिराया तो उसके लिए वह स्थान ठहरा दिया गया है। एक दिन वे शैतान के साथ आग और गंधक की झील में डाल दिए जाएँगे, पर उस समय तक वे संसार के लोगों को भरमाने का काम करते रहेंगे, परेशान करने का काम करते रहेंगे। उन्हें इतनी सामर्थ्य दी गई है कि वे आपकी प्रार्थनाओं को रोक सकते हैं। पर आप निराश ना हो। हमारे लिए परमेश्वर ने अपने दूतों को भी ठहराया है कि वे हमारे लिए शैतान के दूतों का सामना करें, उनसे लड़ें। जब हम अपने आप को दीन करते हैं तब हम परमेश्वर की सामर्थ्य को कार्य करते हुए देखते हैं। याद रखिएगा, पौलुस भी दूसरा कुरिन्थी बारह अध्याय के दसवें पद में यही कहता है, इस कारण मैं मसीह के लिए निर्बलताओं में, निंदाओं में और दरिद्रता में और उपद्रवों में और संकट में प्रसन्न हूँ, क्योंकि जब मैं निर्बल होता हूँ तभी बलवंत होता हूँ। मित्रों, जब हम अपने आप को बलवंत समझते हैं तब परमेश्वर हमारे जीवन में काम नहीं कर सकता, पर जब हम निर्बल होकर उसके सामने स्वयं को समर्पित कर देते हैं, हम पूर्ण रूप से परमेश्वर की सामर्थ्य पर निर्भर हो जाते हैं, तब वह हमारे जीवन में काम करता है। आज प्रश्न यह है कि आप किस पर निर्भर करते हैं?
स्वयं पर या परमेश्वर पर? अपने जीवन में उसमें आजमा कर देखें मित्रों, वह आपके लिए अपनी सामर्थ को प्रकट करेगा। आइए दोस्तों, हम परमेश्वर से प्रार्थना करें। स्वर्गीय परमेश्वर पिता, प्रभु आपको धन्यवाद देते हैं क्योंकि आप ही धन्यवाद के योग्य परमेश्वर हैं। आपकी महिमा हमारे जीवन से होने पाए। पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आप हमारी प्रार्थनाओं को निरंतर सुनते हैं, परंतु प्रभु जब हमारी प्रार्थनाएं रोक दी जाती हैं, प्रभु आप अनुग्रह करें, आप दया करें पिता कि हमारी प्रार्थनाएं आपके चरणों तक पहुंचने पाए, आपके पवित्र स्थान तक पहुंचने पाए प्रभु जी। और हमारे ये प्रिय लोग जो विभिन्न विषयों के लिए कई समय से प्रार्थना कर रहे हैं, प्रभु कुछ तो हैं जो प्रार्थना करते करते निराश हो गए हैं, कुछ हैं जो कि वो हताश होकर प्रार्थना करना ही छोड़ दिए हैं। प्रभु हमारी विनती है कि आज उनके हृदय में एक नई स्फूर्ति, एक नया जोश, एक नई उम्मीद भर दें कि प्रभु इस प्रार्थना के जीवन को देख करके वे भी प्रार्थना में लवलीन हो जाएं। और यदि किसी कारण से प्रभु उनकी प्रार्थनाएं रुकी हुई हैं, अपनी सामर्थ को भेजें, अपने दूतों को भेजें प्रभु कि वो उन प्रार्थनाओं के मार्गों को खोलें और हर एक रुकावट को दूर करने पाएं। पिता, हम प्रार्थना करते हैं अपनी सामर्थ इस पृथ्वी पर अपने लोगों के द्वारा से प्रकट करते रहें। धन्यवाद के साथ इस विनती को प्रभु यीशु मसीह में होकर मांगते हैं, आमीन। प्रिय मित्रों, आज के अध्ययन के द्वारा से मैं आशीषित हुआ हूं और उम्मीद करता हूं कि आप भी आशीषित हुए हैं। क्या आपने आज एक निर्णय लिया कि प्रार्थना में अपना समय निरंतर देते रहेंगे? यदि आज आपने ऐसा निर्णय लिया है तो कृपया हमें बताएं ताकि हम परमेश्वर को इस बात के लिए धन्यवाद दें कि आपने ये निर्णय लिया है। यदि आप इस प्रसारण को पुनः देखना चाहते हैं तो आप YouTube में जाकर इसे देख सकते हैं। अगले प्रसारण में इस रोचक अध्ययन को आगे बढ़ाएंगे और आपकी सहायता करने का प्रयास करेंगे। तब तक परमेश्वर के अनुग्रह में बने रहें, उसी से प्रार्थना करते रहें और जी हाँ, प्रार्थना करना बंद ना करें। प्रभु आपको आशीष दे।
आइए अब हम प्रश्न को देखें। पिछले प्रश्न का उत्तर है ए, पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा मनुष्यों को प्रभु यीशु मसीह की पहचान करवाता है। आज के अध्ययन पर आधारित प्रश्न है, परमेश्वर की संतान के लिए आत्मिक युद्ध में उपयोगी एकमात्र संसाधन और हथियार है खाली स्थान। ए प्रार्थना, बी दर्शन, सी चमत्कार, डी परमेश्वर का वचन। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।